हर हर महादेव। आज मैं आपके सामने एक बड़ा ही सुंदर विषय लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। अश्वत्थामा के बारे में कुछ चर्चाएं हैं जो प्रचलित भी हैं और कई स्थानों पर बताया जाता है कि उन्हें देखा भी जाता है। अभी एक फिल्म आई है कल्कि, उसमें भी अश्वत्थामा का पात्र लिया गया। किस प्रकार से वर्णन किया गया है, अश्वत्थामा का नाम अश्वत्थामा क्यों हुआ, किनके पुत्र थे और क्या ऐसा उनके साथ हुआ, तो ये थोड़ा छोटा सा विषय है, छोटे रूप में ही मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूंगा। गुरु द्रोणाचार्य जी के पुत्र हैं अश्वत्थामा जी और उनकी पत्नी का नाम है, गुरु द्रोणाचार्य जी की पत्नी का नाम है माता कृपी, अश्वत्थामा की मैया। एक बार क्या होता है कि गुरु द्रोणाचार्य और देवी कृपी शिव जी की तपस्या के लिए जाते हैं और कठिन तपस्या करते हैं और शिव जी से वरदान स्वरूप, शिव जी को प्रसन्न करके वरदान स्वरूप पुत्र की कामना करते हैं, पुत्र रत्न प्राप्त का आशीर्वाद मांगते हैं। शिव जी आशीर्वाद देकर चले जाते हैं। समय, कुछ समय के बाद में जब पुत्र की प्राप्ति होती है तो जब पुत्र रोता है या जो भी होता है, जब पुत्र रोता है तो उसके कंठ से हिन हिन आने की, घोड़े के जैसे हिन हिन आने की ध्वनि निकलती है। तो प्राचीन समय में क्या होता था कि लक्षण, गुण, अवगुण इस प्रकार से देखकर नामकरण कर दिया करते थे, नाम रख दिया करते थे। तो जब घोड़े अश्व किसी कंठ से जब ध्वनि निकल रही है तो माता पिता ने इस बालक का नाम अश्वत्थामा रख दिया। जिसके कंठ से ध्वनि निकलती ही उसका नाम अश्वत्थामा पड़ गया। अब एक बार क्या होता है, अब इनके आगे के जो वर्णन है महाभारत के जो रहस्य हैं उनको यदि आप देखें या सुने तो महाभारत में क्या होता है कि अश्वत्थामा कूटनीति द्वारा पांडवों के पुत्रों का वध कर देता है, उन्हें पांडव समझकर उनका सिर काट देता है। इससे क्रोधित होकर पांडव अश्वत्थामा के टुकड़े टुकड़ा करना चाहते थे, लेकिन ऋषि व्यास उन्हें ऐसा करने से रोकते हैं। कृष्ण भगवान भीम से अश्वत्थामा के सिर से मणि निकालने को कहते हैं कि ब्राह्मण अवध्य है, वध नहीं करना चाहिए, ब्राह्मण का तो वध वही है कि उसे दंड ना दिया जाए या उसे अपमानित किया जाए, उसका अपमान कर दिया जाए तो ब्राह्मण का दंड यही है। अब फिर जब भगवान कृष्ण कहते हैं कि मणि निकाल लीजिए, तो अपनी क्रूर शक्ति से भीम उस अश्वत्थामा के सिर से मणि उखाड़ लेते हैं। जहां तक मुझे ज्ञात है उस मणि का नाम माणिक या चिन्ह मणि या कीरणा मणि ऐसा कुछ था, या हो सकता है नाम भी ना हो, लेकिन इस प्रकार के ही नाम उल्लेख में कहीं कहीं प्राप्त होते हैं। तो आजकल और फिर देखा जाता है कि आजकल बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में किसी स्थान पर अश्वत्थामा आते हैं और शिव जी की पूजा करने के लिए जाते हैं। जो उन्हें देख लेता है उसका मानसिक संतुलन बिगड़ जाता है।
वो सत्य है और असत्य का कोई पता चलता नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी, फिर भी मानना चाहिए क्योंकि ये शक्तियां और यही कथाएं हमारे धर्म की नींव है। मैं बस यही कहना चाहता हूं आज कि कहीं भी कभी भी किसी को कष्ट ना देवें, हत्या चोरी अन्याय से दूर रहें, अन्यथा अब श्राप ऑटोमेटिक सिस्टम पर है। ऐसा नहीं कि आपको सामने वाला व्यक्ति को श्राप दे देगा तो आपके उसी समय वो हानि करेगा। हो सकता है हानि भी करे, हो सकता है देर से करे, क्योंकि ऑटोमेटिक सिस्टम पर है। वो बुरे कर्म के अनुसार स्वतः ही लग जाता है, जो कभी न कभी दंड अवश्य देता है। इसलिए धर्म के मार्ग पर ही चले। अश्वत्थामा एक महाभारत में बड़ा घृणित पात्र है, किंतु फिर भी भगवान के आशीर्वाद से और द्रोणाचार्य जी के पुत्र होने से और अमर होने से उनका अष्ट चिरंजीवों में नाम लिया जाता है। अष्ट चिरंजीवियों में नाम लिया जाता है। अश्वत्थामा बलिर्व्यासो हनुमाश्च विभीषणः कृपः परशुरामश्च सप्तैते चिरजीविनः मार्कंडेय तथाष्टमः। ये नाम व्रत या किसी का जन्म दिवस होता है उस समय ब्राह्मण लोग लेते हैं, पंडित लोग लेते हैं, आशीर्वाद देते हैं जिसका जन्मदिन होता है। तो अब वो परंपराएं जन्मदिन की है वो तो मिट गई है, वो तो रही नहीं है। तो आजकल तो केक वेक से ही आशीर्वाद लेते हैं या केक जैसी प्रथा को ही मानते हैं। फिर भी प्रयत्न ऐसा होना चाहिए कि केक वगैरह इनको बंद करें, मोमबत्ती बुझाना बंद करें, दीपक जलाएं, घी का भगवान के अर्चन करें, अभिषेक करें, भगवान का शिवलिंग का अर्चन करें, अष्ट चिरंजीवों की पूजन करें, जन्म नक्षत्र या अपनी राशि का पूजन करें, माता पिता की सेवा करें। इस प्रकार से ही ऐसे कार्य होने चाहिए। हर हर महादेव।